नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel the secret of investing में। अगर दोस्तों आप लोग भी लंबे समय में अच्छी वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं तो आप लोग ज़रूर इस चैनल को SCRIBE कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ मैं आपको ऐसे स्टॉक्स ढूंढ के बताने की कोशिश किया करता हूँ जो कि आपको फ्यूचर में अच्छा परफॉर्म करके दिखा सकते हैं और बाकी अदर कंपनियों से अच्छा रिटर्न प्रोवाइड करा के दिखा सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे ही स्टॉक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आपको लॉन्ग टर्म में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कराएगा। उसके फंडामेंटल्स क्या हैं, किस तरीके से वो शॉर्ट टर्म में आपको TARGET दिखाएगा, बात करेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना मत भूलिएगा। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर हम लोग सबसे पहले बात कर लें कंपनी की, तो मिड कैप सेक्टर की कंपनी है। आप लोगों ने नाम तो ज़रूर सुना होगा PAGE INDUSTRY का। बहुत ही शानदार कंपनी है, लगातार इसने अपने इन्वेस्टर को बहुत बड़ी वेल्थ क्रिएट करके दी है। दोस्तों कोई भी कंपनी एकदम से बड़ी नहीं बनती या फिर एकदम से अच्छे रिटर्न प्रोवाइड नहीं करती। अगर आप लोग को भी बड़ी वेल्थ क्रिएट करनी है तो आप लोगों को भी लंबे समय के लिए किसी भी कंपनी से जुड़े रहना पड़ेगा, क्योंकि वही कंपनी आपको लंबे समय में बहुत ही अच्छा परफॉर्म करके दिखाएगी। अगर आप लोग इसके आर ओ सी ई को देखें तो 48% का आर ओ सी ई आपको नज़र आ जाएगा। रिटर्न ऑन इक्विटी देखें लगभग 40% की रिटर्न ऑन इक्विटी, मतलब आपके ये सौ रुपये लेके एक ही साल में 140 का मुनाफा करती है। इस वजह से ये कंपनी लगातार ग्रोथ दिखा रही है। डिविडेंड यील्ड कम होगी क्योंकि कंपनी को लगता है डेफिनेटली कि आपके रुपए देने से बेहतर है कि उन्हीं रुपए को अच्छे तरीके से इन्वेस्टमेंट करे या फिर अपनी बिजनेस को ग्रो करके आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टॉक में रिटर्न प्रोवाइड कराए। इसी वजह से ये कंपनी लगातार ग्रो करती हुई आ रही है। अगर आप लोग लंबे समय में निवेश करना चाहते हैं तो ये कंपनी आपके लिए बहुत ही शानदार हो सकती है। अगर हम लोग बात करें कंपनी कुछ स्ट्रेंथ की, तो कंपनी लगभग डेप्ट फ्री है, कंपनी के ऊपर कोई भी डेप्ट नहीं है। आर ओ ई देखिए पिछले तीन साल का 43% का आपका आर ओ ई यहाँ पे नज़र आ जाएगा। Company healthy dividend pay out कर रही है अप्रॉक्स 77.17% का। और कंपनी की सेल्स ग्रोथ देखें पिछले 10 सालों से 18.54% की, जो कि इसके सेक्टर में और किसी कंपनी की शायद ही मुझको दिखाई देती हूँ। कंपनी लगातार अपना प्रॉफिट जनरेट कर रही है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। आप लोग देखेंगे कि मार्च 2021 में कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया लगभग 116 करोड़ का। कोविड के सिचुएशन के बावजूद कंपनी लगातार अच्छा परफॉर्म करती हुई आ रही है। अगर हम लोग बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो आप लोग देखेंगे मार्च 2010 में कंपनी जहां नेट प्रॉफिट जनरेट कर पाती थी केवल 40 करोड़ का। अगर मार्च 2021 की बात करें तो आप लोग देख सकते हैं 340 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया। 10 सालों में लगभग 10 गुने की जंप आपको नेट प्रॉफिट में जनरेट करके दिखाई है कंपनी में। तो आप लोगों को भी ऐसी ही कंपनियां ढूंढनी चाहिए मार्केट में जो अभी लो वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रही हों, जिनमें बाइंग अपॉर्चुनिटी अच्छी हो और लंबे समय में उनका बिजनेस मॉडल बहुत ही शानदार हो, जो लगातार ग्रो करते हुए दिखाई दें। यहाँ दोस्तों कंपनी ग्रो करेगी तभी आपका पैसा ज़्यादा अच्छे से वेल्थ क्रिएट कर पाएगी। अगर स्टॉक के सी की बात करें तो पिछले 10 सालों में लगातार 33 परसेंट के रिटर्न अपने इन्वेस्टर को ये प्रोवाइड करा के आ रही है। दोस्तों ये 33 परसेंट इस वजह से नहीं है कि यहाँ पे कुछ ज़्यादा बड़ा जंप आपको पिछले साल में देखने को मिला है, इस वजह से ये सारा डाटा चेंज हो गया हो। नहीं दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं पिछले एक साल में भी केवल इसने सत्तर परसेंट के रिटर्न दिखाए हैं, फिर भी ये आपको तैंतीस परसेंट के रिटर्न आपको एनुअली प्रोवाइड कराती है। तो ऐसी ही कंपनी आपको ढूंढनी चाहिए जो एनुअली धीरे धीरे ही ट्रेड करें, लेकिन आपको अंत तक बड़ा प्रॉफिट जनरेट करके दिखाएं, क्योंकि ऐसी ही कंपनियां फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग होती हैं और ऐसे ही स्टॉक में आपका पैसा अच्छी तरीके से ग्रो हो सकता है। अगर हम लोग रिटर्न ऑन इक्विटी देखें तो पिछले 10 सालों में 47 परसेंट की रिटर्न ऑन इक्विटी आपको नज़र आ जाएगी। कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं, 19 परसेंट की कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ लगातार कंपनी ने पिछले 10 सालों में मेंटेन करके दिखाई है। सेल्स ग्रोथ देखें पिछले 10 सालों की 19 परसेंट की। तो ये सब डाटा आपको बताता है कि कंपनी वीक नहीं है कहीं से भी। आप लोग दिल खोल के इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोग ज़रूर अपने एनालिस्ट से राय ले लीजिएगा। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि, कि आप लोग तुरंत जाके इस स्टॉक को बाय कर लीजिए और लंबे समय के लिए रखे रहिए। आप लोग एक बार खुद का एनालिसिस ज़रूर करिएगा। अगर हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो आप लोग उसमें भी देखेंगे कि डी I Is ने बहुत ही शानदार बाइंग करी है। जून 2018 में देखिए केवल 5.90 परसेंट का स्टेक होल्ड करते थे कंपनी में। अगर हम लोग मार्च 2021 की बात करें तो लगभग 15.44 का, तो 10 परसेंट का स्टेक बढ़ा दिया है डी I Is ने। आप लोग इसमें देख सकते हैं लगभग तीन गुना कर दिया है अपने स्टेक को। वहीं पे हम लोग को एफ I Is की तरफ से सेलिंग भी देखने को मिली है। जब एफ I Is ने थोड़ा सा स्टेक कम किया है तभी डी I Is ने इसमें खरीदारी करी है। ये तो चलता ही रहता है, एफ I Is और डी I Is buying और सेलिंग तो करते ही रहते हैं। अगर हम लोग स्टॉक की बात करें तो स्टॉक आपको ज़रूर यहाँ पे महंगा दिखाई देगा। लगभग उनतीस हज़ार नौ सौ अट्ठारह रुपये का आपको स्टॉक प्राइस ट्रेड होता हुआ दिखाई देगा। दोस्तों मार्केट में आप लोग उनतीस हज़ार के उनतीस हज़ार शेयर ले लीजिए या फिर उनतीस हज़ार का एक ही शेयर ले लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। केवल और केवल रिटर्न का ही फ़र्क होता है मार्केट में। तो आप लोग एक स्टॉक से भी बहुत ही बड़ी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप लोग सौ, डेढ़ सौ या हज़ार स्टॉक किसी भी ख़राब कंपनी के या छोटी कंपनी के लें। अगर हम लोग इस कंपनी के मैक्स रिटर्न को देखें तो आप लोग देख सकते हैं कि 240 का स्टॉक छत्तीस हज़ार का हाई लगा चुका है। जी हाँ दोस्तों, 240 का स्टॉक छत्तीस हज़ार का हाई लगा चुका है। तो आप लोग एक स्टॉक में भी बड़ी वेल्थ क्रिएट करके रख सकते हैं। लगभग ग्यारह हज़ार परसेंट के रिटर्न ऑलरेडी इसने अपने इन्वेस्टर को प्रोवाइड करा के दिखाए हैं। तो अभी भी और अपने ऑल टाइम हाई से बहुत दूर है और बहुत ही जल्द मुझे लगता है कि अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करके अपने न्यू हाइस को टच करता हुआ दिखाई देगा। अगर हम लोग फोरकास्ट की बात करें तो आप लोग देखेंगे लगभग 21 एनालिस्ट की राय यहाँ पे डली हुई है, जिसमें कि 29 परसेंट रिकमेंड करते हैं केवल इस स्टॉक को बाय करने के लिए। हालांकि ये स्टॉक कुछ समय तक भले ही कम अच्छा परफॉर्म करे, लेकिन लंबे समय में आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। अगर आप लोग देखेंगे कि जून 2022 तक ये स्टॉक कहाँ से कहाँ तक जा सकता है, तो लगभग सैंतीस हज़ार का हाई भी टच कर सकता है या फिर सत्रह हज़ार के लो तक भी जा सकता है। दोस्तों ये सब अनुमान होते हैं, कोई भी नहीं जानता कि कौन सी कंपनी कहाँ तक जा सकती है, कब किस कंपनी में बहुत ही बड़ा ब्लॉक डील हो जाए, कोई भी नहीं जानता। तो ये सब केवल अनुमान होते हैं। आप लोग को ये कंपनी लगातार अच्छा परफॉर्म करती हुई आई है और लंबे समय में आप लोग को अच्छा ही परफॉर्म करके दिखाएगी, इस बात की दावा जरूर किया जा सकता है कि ये कंपनी आपको लंबे समय में अच्छा परफॉर्म करके दिखाएगी। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।